नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम बात करेंगे संस्कृत की शिक्षण विधियों के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की। और आज के इस वीडियो में हम जो महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करेंगे वो शिक्षण विधियों के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, उनके बारे में जानकारी देंगे। और अगले वीडियो में हम इन जो प्रमुख शिक्षण विधियाँ उनके उपनामों की चर्चा करेंगे। तो इसी पीडीएफ के हम दो वीडियो बना लेते हैं। पहला में हम प्रमुख जो शिक्षण विधियाँ हैं उनके प्रमुख तथ्य जो है फैक्ट, वो इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। और दूसरी जो वीडियो आएगा उसमें आपको ये सभी शिक्षण विधियों के उपनाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो शायद आपको सभी उपनाम है वो किसी किताब में आपको मिले या ना मिले, लेकिन आपको सभी जो शिक्षण विधि के उपनाम आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये दो प्रश्न पहले पाठ्यपुस्तक विधि को सुग्गा विधि के नाम से जानते हैं और खंडान्वयन विधि का दूसरा नाम है प्रश्नोत्तर विधि। तो ये प्रश्न REET में पूछे गए, इसलिए उपनाम हमें याद रखना जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट। सबसे पहला फैक्ट है शिक्षण सूत्र की रचयिता। तो जो शिक्षण सूत्र जो हम पढ़ते हैं सरल से कठिन की ओर, ठीक है, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, इन सभी शिक्षण सूत्र के जो रचयिता हैं वो हर्बर्ट स्पेंसर हैं, हर्बर्ट स्पेंसर। दूसरा है समाजमिति विधि के प्रवर्तक। समाजमिति विधि के जो प्रवर्तक हैं वो है जे एल मोरेनो। नेक्स्ट है आधुनिक शिक्षा के जनक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सभी किताबों में ये वाला प्रश्न आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो इंपॉर्टेंट है ये आधुनिक शिक्षा के जनक जो है वो जे ए स्टीपर है, जे ए स्टीपर। फिर ये रेखीय अभिक्रमित जो अनुदेशन है, फिर रेखीय अभिक्रम के प्रवर्तक जो है वो बी एफ स्किनर है, स्किनर। नेक्स्ट है डाल्टन विधि की जो जनक है वो हेलेन पार्क हर्स्ट है। हेलेन पार्क हर्स्ट को डाल्टन विधि का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है व्याकरण अनुवाद विधि का जो जनक है वो डॉक्टर राम गो कृष्ण गोपाल भंडारकर को कहा जाता है। और ये व्याकरण अनुवाद की काफ़ी इंपॉर्टेंट विधि है, राम कृष्ण गोपाल भंडारकर, और इसको भंडारकर विधि के नाम से भी जाना जाता है। प्रायोजना विधि या फिर प्रोजेक्ट विधि के जो प्रतिपादक हैं वो डब्ल्यू एच किलपैट्रिक है। प्रायोजना या फिर प्रोजेक्ट विधि के जो प्रतिपादक हैं वो विलियम हेनरी किलपैट्रिक हैं। नेक्स्ट है खेल विधि का प्रथम जो प्रयोग करता थे वो कौन थे? तो जो कॉल्डवेल कुक थे, इन्होंने द प्ले वेब की किताब में अपना इस खेल विधि का जिक्र किया था। नवा जो फैक्ट है वो है कि पाठ्य पुस्तक विधि के जो समर्थक हैं वो कौन है? तो डॉक्टर वेस्ट महोदय हैं, वो पाठ्य पुस्तक विधि के समर्थक माने जाते हैं। प्रत्यक्ष विधि का प्रथम प्रयोगकर्ता कौन है भारत में? तो वो है वीपी बोकिल महोदय।
नेक्स्ट है खोज विधि के प्रणेता कौन है? तो जो आर्मस्ट्रॉन्ग है, आर्मस्ट्रॉन्ग इनको खोज विधि का जो प्रणेता कहा जाता है। इस खोज विधि को अनुसंधान विधि या फिर अन्वेषण विधि के नाम से भी जाना जाता है। इसी, इसी को ह्यूरिस्टिक विधि के नाम से भी जाना जाता है। अध्यापक का परम मित्र या इसका दायां हाथ किसे कहा जाता है? तो ये अध्यापक का परम मित्र श्याम पट को कहा जाता है। अच्छा, आपको एक प्रश्न का उत्तर कमेंट करना है कि जब हम श्यामपट्ट को साफ करते हैं तो हमें श्यामपट्ट को किस प्रकार साफ करना चाहिए? दाएँ से बाएँ साफ करना चाहिए या फिर ऊपर से नीचे की ओर साफ करना चाहिए? इसका उत्तर आपको कमेंट करना है कि श्यामपट्ट को जब हम साफ करते हैं जाड़न से, जिसको हम डस्टर कहते हैं, और ये हमें बीएड में भी सिखाया गया था कि हम किस प्रकार जो श्यामपट्ट को साफ करते हैं, तो इसका उत्तर आपको कमेंट करना है कि श्यामपट्ट को हम किस प्रकार से साफ करते हैं। तो दो ऑप्शन आपके पास में, दाएँ से बाएँ या फिर ऊपर से नीचे की ओर, किस प्रकार हम श्यामपट्ट को साफ करते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षण व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु है वो किसे माना जाता है? तो जो शिक्षार्थी होता है, जो सीखने वाला होता है, उसको शिक्षण व्यवस्था का केंद्र बिंदु माना जाता है। वर्तमान शिक्षा पद्धति इसी पर आधारित है कि बच्चे को सेंटर में मानकर हमें उसको शिक्षा देनी है। अगला प्रश्न है, शिक्षण प्रक्रिया का जो प्रमुख अंग है वो कौन कौन से? तो तीन अंग माने गए हैं। ये जॉन डीवी ने दी थी त्रिध्रुवीय प्रक्रिया। और हाँ, शिक्षण को द्विध्रुवीय प्रक्रिया किसने माना? अगर आपको पता हो तो जरूर कमेंट करें कि शिक्षण प्रक्रिया को द्विध्रुवीय प्रक्रिया किसने माना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्षिप्त व्याख्या किस किसके द्वारा की जाती है? तो वो की जाती है टीका विधि के द्वारा। अगला प्रश्न है, कक्षा शिक्षण का प्राण, प्राण किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है लघुत्तरात्मक प्रश्नों को। लघुत्तरात्मक प्रश्न जो होते हैं उनको कक्षा शिक्षण का प्राण कहा जाता है। नेक्स्ट है, लेखन कौशल का महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? तो दो भाग होते हैं इसके, एक तो परीक्षण और दूसरा संशोधन। अगला जो महत्वपूर्ण फैक्ट है वो है कि पद्य पाठ के कितने प्रकार हैं? तो पद्य पाठ तीन प्रकार के होते हैं, सूचनात्मक, सूक्त्यात्मक और रसात्मक पाठ। पद्य पाठ कुल टोटल तीन प्रकार के होते हैं, सूचनात्मक, सूक्त्यात्मक और रसात्मक। फिर नेक्स्ट जो विधि है वो है कि व्याख्यान विधि का जो विस्तृत रूप वो कौन सा है? व्याख्यान विधि का जो विस्तृत रूप है वो है भाष्य विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण का जो केंद्र है वो किससे माना जाता है? तो भाषा शिक्षण का जो केंद्र माना जाता है वो शिक्षक को माना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि वर्तमान जो शिक्षा पद्धति है वो छात्र केंद्रित शिक्षा पद्धति है, लेकिन जो भाषा शिक्षण का जो केंद्र है वो शिक्षक को माना जाता है।
इक्कीसवां जो फैक्ट है वो इस प्रकार है कि भाषा शिक्षण के मुख्य कौशल कौन कौन से हैं। तो भाषा शिक्षण का जो मुख्य कौशल है उनके चार कौशल हैं। उनका जो मनोवैज्ञानिक क्रम है, स्वाभाविक जो क्रम है वो है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो ये सुबोपली से हम इसको याद रख सकते हैं। सुबोपली सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये भाषा जो कौशल है वो चार ही कौशल का जो मुख्य रूप से क्रम रहता है। ये जो क्रम दिया था वो फ्राइड के द्वारा दिया गया था, सॉरी फ्रोबेल के द्वारा दिया गया था, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। लेकिन एक आ, खेल विधि के माध्यम से जो शिक्षा दी गई थी, जो प्रवर्तक जो खेल विधि के माध्यम से ही शिक्षा देते हैं, उनमें एक मनोवैज्ञानिक आते हैं या फिर शिक्षा शास्त्री आते हैं, जिन्होंने इनका जो क्रम है वो इस प्रकार बताएँ कि जो सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना आना चाहिए। सुनना, बोलना और पहले लिखना आना चाहिए और बाद में पढ़ना, ये क्रम हमें रखना चाहिए। तो ये सुझाव किसने दिया और ये किसने माना था कि जो भाषा कौशल के जो क्रम है वो सुनना, बोलना, लिखना और पढ़ना होना चाहिए, ये किसने कहा था? ज़रूर बताएं अगर आपको इसका पता हो तो। नेक्स्ट है वाक्य को सुनकर लिखना, तो ये श्रुत लेख के अंतर्गत आता है। श्रुत लेख के अंतर्गत क्या होता है कि पहले टीचर बोलता है और फिर जो स्टूडेंट होता है वो पीछे पीछे यानी कि उसके साथ साथ में लिखता है, तो वो श्रुत लेख कहलाता है। जो त्रुटियां होती हैं उसको सुधारने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है ये। सुलेख अभ्यास का उत्तम साधन क्या है? जो सुंदर लेख का उत्तम साधन है वो है अनुलेख। अनुलेख का मतलब होता है राइटिंग करना, जो हम नकल करते हैं अपनी कॉपी में, वो अनुलेख का उदाहरण है और उसी को अनुलेख कहा जाता है। किसी पाठ्य पुस्तक के किसी पाठ के किसी अंश को हूबहू अपनी कॉपी में उतारना, वो उसका अनुलेख कहलाता है। अब चौबीसवां जो फैक्ट है वो इस प्रकार है कि लिखित सूचना का मूल आधार क्या है? तो लिखित सूचना का मूल आधार होता है मौखिक रचना। लिखित रचना का जो मूल आधार है वो है मौखिक रचना। प्रत्यक्ष विधि का जो विकसित रूप है वो कौन सा है? तो वो है वार्तालाप विधि। और दोस्तों जो प्रत्यक्ष विधि है वो भंडारकर विधि की विकसित रूप है। भंडारकर विधि का जो विकसित रूप है वो प्रत्यक्ष विधि है और वार्तालाप विधि जो है वो प्रत्यक्ष विधि का विकसित रूप है। नेक्स्ट है भावाभिव्यक्ति का प्रमुख साधन क्या है? तो ये तो भाषा है, आसान सा क्वेश्चन है तो। और नेक्स्ट है व्याकरण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है तो भाषा दोषों का ज्ञान करवाना व्याकरण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। वर्तमान विद्यालयों में भाषा अध्यापन की विधि कौन सी है? तो वो है अनुवाद विधि। फिर एक और फैक्ट हम इसमें देख लेते हैं कि व्याकरण जो आगमन विधि है उसके सोपान किस प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले।
के और अंतिम समय में उनका परीक्षण किया जाता है। तो ये इनके प्रमुख सोपान है, यही इनका क्रम रहता है, परीक्षा में पूछा जा सकता है, पहले कई एग्जाम्स में पूछा गया है। तो इम्पोर्टेंट है उदाहरण, निरीक्षण, नियम और परीक्षण। तो ये आगमन विधि के सोपान है। आगमन विधि के जो शिक्षण सूत्रों की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शिक्षण सूत्र हम सरल से कठिन की ओर बढ़ते हैं इसमें। इसके अलावा इसमें शिक्षण सूत्रों की बात करें तो हम इसमें विशिष्ट से सामान्य की ओर जाते हैं, उदाहरण से नियम की ओर, प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर। ये इसके प्रमुख जो शिक्षण सूत्र माने गए हैं। और इसका जो वीडियो है वो अगले वीडियो में हम बता देंगे आपको। जो शिक्षण विधि है उनके उपनाम, यानी कि उनके और कौन कौन से नाम है, जैसे श्रुत कथन विधि है, संग, संग्रथन विधि है, मांटेसरी विधि है, प्रत्यक्ष विधि, पाठशाला सूत्र विधि, अव्याकृत विधि, पथ प्रदर्शक विधि, रंगमंच विधि, व्याकरण अनुवाद विधि, सहयोग विधि, चित्र विधि, भाष्य विधि, अर्थ ज्ञान विधि, पाठ्यपुस्तक विधि, खंडान्वयन विधि और संयुक्त विधि। ये अठारह विधि इनके सभी के उपनाम आपको अगले वीडियो में हम बता देंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जुड़े रहने के लिए, ताकि आपको इसी प्रकार के वीडियो रीट के एग्जाम तक मिलते रहें।